मैं ये नहीं कहूंगा ये कर लेना, ये कर लेना, ये बुक ले लेना, वो नहीं। मैं आपको कहूंगा कि ये क्रिस्प तरीका है जिससे आप एक चैप्टर को निपटा सकते हो। उस क्रिस्प तरीके का आप यूज करो, आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। So hello everyone, this is Shobhit Nirwan. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी Class 9th की Social Science की STRATEGY के बारे में। भैया यार हिस्ट्री इतनी मुश्किल लग रही है, भैया इतने सारे डेट है कैसे याद करेंगे, भैया ज्योग्राफी में इतने सारे मैप है कैसे याद करेंगे, भैया ज्योग्राफी में इतने सारे नेम है वो याद नहीं हो रहे, भैया हिस्ट्री एसएसटी तो शुरू ही नहीं हो पा रही है, बिल्कुल भी, बिल्कुल डिमोटिवेट फील कर रहा हूँ। चिल ब्रो चिल, शोभित भैया है ना, आज आपकी Social Science में जितनी भी प्रॉब्लम है वो सारी प्रॉब्लम्स उखाड़ के मैं फेंकने वाला हूं। हर एक चीज आज आपको मैं यहां पे बताने वाला हूं, एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, एक step by step road map मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, जिससे कि अगर आप बिल्कुल जीरो पे हो ना एसएसटी में, तब भी आप फोड़ के आ सकते हो एग्जाम में। वो सारे तरीके आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। मैंने क्लास टेंथ वालों के साथ बहुत बार एक स्टोरी शेयर करी है, आज आपको बताता हूँ। मेरे को एसएसटी बिल्कुल पसंद नहीं थी, बिल्कुल क्लियरली बोलता हूँ, मेरे से नहीं पढ़ी जाती थी भाई। साल भर मेरे जितने भी टेस्ट होते थे ना इंटरनल, उसमें सब में मेरे जीरो नंबर आते थे। क्यों? क्योंकि मेरे को बहुत बोरिंग लगती थी, मेरे से नहीं पढ़ा जाता था। बट एंड एग्जाम में ना मैं एसएसटी में सबसे ज्यादा नंबर लेके आता था क्लास में। कैसे? वही सारे एक्सपीरियंसेस, वही सारे तरीके आज इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा। ध्यान से सुन लेना, शुरू से लेके एंड तक बिना रुके बिना हटे इस वीडियो को देखना है। एक कॉपी पेन ले लेना है, कॉपी पेन में जो जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं वो लिखते रहना। ऐसा ना हो कि हम सत्संग की तरह एक कान से सुन रहे हैं और दूसरे कान से निकाल रहे हैं। हर एक चीज जो है वो ट्राइड एंड टेस्टेड है, बच्चों के उससे अच्छे नंबर आए हैं और आपके भी आएंगे, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। शुरू करते हैं, ज्यादा टाइम मैं वेस्ट आपका नहीं करूंगा। सबसे पहली चीज, भैया यार यही समझ में नहीं आ रहा शुरू कैसे करें, आखिरी का टाइम आ चुका है, अभी भी मेरे को नहीं समझ में आ रहा है सिलेबस कैसे खत्म होगा, मोटिवेशन नहीं आ रही है, कैसे शुरू करें। देखो, किसी भी चीज को शुरू करने का तरीका क्या होता है ना, उसको शुरू करने का तरीका, बेस्ट तरीका जो होता है वो ये होता है कि शुरुआत करो ईजीएस्ट चैप्टर से। मैं आपको प्लान बताता हूं क्या करना है आपको। देखो, सबसे पहली चीज, एक प्लेन पेपर ले लो, एक कोरा पन्ना ले लो, उस कोरे पन्ने पे तीन भाग कर लो। एक भाग में लिख लो आपके हिस्ट्री के जितने चैप्टर्स हैं, जितने आपके स्कूल में आ रहे हैं वो हिस्ट्री के चैप्टर्स, एक भाग में आपके ज्योग्राफी के चैप्टर्स, एक भाग में आपके सिविक्स के चैप्टर्स, और एक भाग में अपने कौन कौन से होगी इकोनॉमिक्स के चैप्टर। ये चार भाग आपने कर लिए। इन चारों भाग में आप अपने जो भी चैप्टर्स आ रहे हैं वो सारे लिख लो। भाई हिस्ट्री में इतने आ रहे हैं, ज्योग्राफी में इतने आ रहे हैं, सिविक्स में इतने आ रहे हैं, इकोनॉमिक्स में इतने आ रहे हैं, ये सारे आपने लिख लिए, ठीक है। क्योंकि हर एक स्कूल के अलग अलग हैं यार, तो मैंने इसलिए कोई ऐसी लिस्ट नहीं दी है। आपके स्कूल का जो सिलेबस है वो आपने इस तरह से चार भाग में लिख लिया। लिख लिया, मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आप साथ साथ में लिख रहे हो, नहीं लिखोगे कोई फायदा नहीं है इस वीडियो को देखने का। बिल्कुल रूड होकर मैं बोल रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप अच्छा स्कोर करके आओ, तो इसलिए जो जो चीजें मैं आपको बोल रहा हूं उसको ध्यान से जैसे जैसे बोल रहा हूं वैसे करते जाओ, आप देखोगे कि आपके अंदर बहुत बड़ा चेंज आया। शुरू करते हैं वापस से। तो आपने इस तरह से अपना जो भी चीजें मैंने बताई वो आपने इस तरह से अपने एक पेज में चार भाग में लिख लिया। पेज को ऐसे लैंडस्केप में कर लो और अपने चार भाग बना के इस तरह से अपने चैप्टर्स लिख दिए। अब इनमें ये देखो कि कौन कौन से चैप्टर्स आपने एक दो बार कर रखे हैं, ठीक है। आपने कहीं पे पढ़ लिया, ट्यूशन में पढ़ लिया, स्कूल में पढ़ लिया, कहीं पे पढ़ लिया, तो वो जो चैप्टर्स कर रखे हैं उनको तो यहाँ से कट मार दो कि भाई मान लो हिस्ट्री में ये दो चैप्टर आपने कर रखे हैं, ज्योग्राफी में ये तीन चैप्टर आपके कर रखे हैं, ये वाले हो रखे हैं और इसमें ये, ये हो रखे हैं। अब जो आपके चैप्टर बचे हैं उन चैप्टर्स को ना ईजी मीडियम हार्ड में डिवाइड कर लो, ठीक है। मान लो ये जो चैप्टर था आपका ये थोड़ा सा हार्ड चैप्टर है, ये थोड़ा सा मीडियम चैप्टर है, ये थोड़ा सा ईजी चैप्टर है, ये थोड़ा सा ईजी चैप्टर है, ये मीडियम चैप्टर है, मान लो ये हार्ड चैप्टर है, ये इजी चैप्टर है, ये मीडियम चैप्टर है। ऐसे आप भाग कर सकते हो बहुत आराम से, ठीक है। इजी चैप्टर है, ये मीडियम चैप्टर है। किसी भी दोस्त से पूछ लेना, आपको नहीं पता चल रहा है कौन सा इजी मीडियम हार्ड है, किसी भी एक दोस्त से, कोई टॉपर दोस्त के पास जाना कि भाई यार एक मिनट बता दे बस इस लिस्ट में कौन से तेरे को मीडियम लगता है, कौन से तेरे को हार्ड लगता है, कौन से तेरे को ईजी लगते हैं, वो साइड में ऐसे लिख देगा, ठीक है। नहीं तो अपने टीचर से पूछ सकते हो, बहुत आराम से बता देंगे। इस तरह से आपने क्या कर लिया, बाइफर्केट कर लिया। अब सबसे पहला काम आपका होगा कि आप ईजीएस्ट चैप्टर उठाओ। जो भी आपके इजी चैप्टर है ना, मान लो आपके एक दो तीन चार, चार चैप्टर है, तो आपका पहला काम है कि इन चारों इजी चैप्टर्स को आप कंप्लीट करोगे। दिक्कत क्या होती है ना, हम रैंडमली उठाते हैं कोई भी चैप्टर, हमारा मन करा कि यार ऐसा करते हैं सिविक्स का ये वाला चैप्टर उठा लेते हैं, फिर पता चलता है ये हार्ड चैप्टर है, हार्ड चैप्टर है नहीं हो रहा होता है, हमें लगता है एसएसटी मुश्किल है, तो हम एसएसटी को छोड़ देते हैं। तो इसीलिए शुरुआत करो इजी चैप्टर से। जब आपके चार इजी चैप्टर हो जाएंगे, आपको दिखेगा कि ये कट गया, आपको दिखेगा ये कट गया, आपको दिखेगा ये कट गया, आपको दिखेगा ये कट गया, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ हाँ चार चैप्टर और कंप्लीट हो गए, चार चैप्टर और कॉन्फिडेंट कंप्लीट हो गए, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आया। उस कॉन्फिडेंस को यूज करके आप मीडियम चैप्टर्स कंप्लीट करोगे, ठीक है। उस कॉन्फिडेंस को यूज करके आप मीडियम चैप्टर, आपने ये चैप्टर काटा, आपने ये चैप्टर काटा, आपने ये चैप्टर काटा, आपने ये चैप्टर काटा, अब क्या बचा, अब आपके चार चैप्टर और निपट, निपट गए। जैसे ही आपके इजी और मीडियम वाले चैप्टर निपट जाएंगे, अब आपका काम है कि आप हार्ड चैप्टर उठाओ। कभी भी शुरुआत जो है ना मुश्किल चैप्टर से मत करो अगर आप किसी सब्जेक्ट को नहीं चाहते हो अच्छे से। अगर आपको वो सब्जेक्ट बोरिंग लगता है, मेरे को बहुत बोरिंग लगता था, इसलिए मेरा काम होता था कि पहले मैं इजी मीडियम हटा दूं। इजी मीडियम जैसे ही मैं कर लेता था ना, मेरे को पता चलता था मेरा एक बंच ऑफ सिलेबस, एक बहुत ही बड़ा चंक ऑफ सिलेबस मेरा कंप्लीट हो चुका है। जैसे ही मेरे को पता चलता था मेरा चंक ऑफ सिलेबस कंप्लीट हो गया, मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आता था। उस कॉन्फिडेंस को यूज करके मैं हार्ड चैप्टर करता था। तो इसलिए जो मैं यहाँ पे आपका क्वेश्चन था कि भैया बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है स्टार्ट कैसे करें, स्टार्ट कैसे करें, उसका तरीका है कि अपना एक पेज पे बांट लो चार कॉलम, जितने हो रखे उनको काट दिया, बाकी बच्चों को इजी मीडियम हार्ड में करके सबसे पहले इजी निपटाए, इजी निपटाए कॉन्फिडेंस आया, फिर मीडियम निपटाए और कॉन्फिडेंस आया, उस कॉन्फिडेंस को यूज करके आपने हार्ड वाले निपटाए। ये होता है तरीका प्लान करने का, किसी भी एक सब्जेक्ट को कंप्लीट करने का। और खाली एसएसटी में नहीं है यार ये, कोई भी सब्जेक्ट में आप इस चीज को कर सकते हो। आपका मैथ्स का कोई सिलेबस बचा हुआ है, मैथ्स का कुछ चैप्टर बचे हुए हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि भैया मोटिवेशन नहीं आ रही, तो ईजी वाले उठाओ। जैसे जैसे ईजी होंगे ना आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा कि यार मेरे से तो हो रहे हैं, मेरे से तो हो रहे हैं, मेरे से तो हो रहे हैं। फिर उस कॉन्फिडेंस को यूज करके आपने मीडियम करा, उन कॉन्फिडेंस को यूज करके आपने हार्ड करा।
क्या मेरी बात समझ में आ गई? अब आते हैं दूसरी चीज में। भैया यार हिस्ट्री की इतनी सारी डेट्स याद नहीं हो रही हैं। मैंने लास्ट ईयर बहुत सारे टॉपर्स जो भी आपके क्लास टेंथ नाइन्थ के टॉपर्स हैं उनसे बात करी थी, उन्होंने एक तरीका बताया था कि भैया हिस्ट्री की डेट्स ना ज़रूरी नहीं है बहुत सारी आपको अच्छे से याद हो जाएं, तो इसलिए ना कोशिश करो एक टाइमलाइन बना लो, स्टोरी की तरह उन डेट्स को लिख लो और उस टाइमलाइन को याद कर लो। क्या बोल रहा हूं मैं, मैं आपको बताता हूं। मैंने ना Class 9th के अभी तक हिस्ट्री के दो चैप्टर के नोट्स दे रखे हैं, बाकी चैप्टर के नोट्स आपके धीरे धीरे आ रहे हैं चैनल पे। दो चैप्टर के मैंने नोट्स दे रखे हैं, उसमें आप देखोगे सबसे पहली चीज है चैप्टर टाइमलाइन। चैप्टर टाइमलाइन में ना इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट ईयर्स हैं, इंपॉर्टेंट डेट हैं, वो सारे एक स्टोरी के फॉर्म में लिख रखे हैं। और लोगों को क्या होगा ना, आप यूट्यूब पे देखोगे, आप टीचर को देखोगे, वो टीचर्स क्या करते हैं, बता देंगे कि इस डेट पे ये हुआ, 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 एक पेज लिख देंगे और कह देंगे याद कर लो। ऐसे याद नहीं होता। टॉपर जितने भी थे उन सबने ये बोला कि भैया अगर आपको चैप्टर की डेट्स याद करनी है तो उसको एक स्टोरी की तरह याद करने की कोशिश करो। तो वही स्टोरी मैंने यहाँ पे आपके लिए लिख दी है। तो आपका काम क्या है, सिर्फ ये जो चैप्टर की टाइमलाइन है इसको स्टोरी की तरह पढ़ो। बहुत आसान भाषा में लिखी है, बहुत ज्यादा आसान भाषा में। आप पढ़ना शुरू करोगे आपको लगेगा वाह यार भैया इतनी आसान भाषा में कि 1774 में लुइस 16 जो है वो रूलर ऑफ फ्रांस बने। फिर 1789 में फ्रांस वाले जितने भी लोग हैं उनको बहुत ज्यादा बेकार फील हो रहा था, बहुत अनहैप्पी फील हो रहा था, बहुत स्ट्रगल कर रहे थे क्योंकि उनको बहुत ज्यादा टैक्स देने पड़ रहे थे because of old tax regime. तो ये क्या है ना, पूरे चैप्टर को मैंने स्टोरी की तरह मैं बता रखा है और स्टोरी के साथ साथ आपको डेट्स लिख रखी हैं। तो आप जैसे ही इस स्टोरी को याद करोगे, स्टोरी को एक बार पढ़ोगे, दो बार पढ़ोगे, तीन बार पढ़ोगे, रिवाइज करोगे। कैसे रिवाइज करना है अभी आगे बताऊंगा, पर इस तरह से आप किसी चैप्टर को कंप्लीट करोगे टाइमलाइन के थ्रू तो आपको वो चैप्टर की डेट्स याद करने में मुश्किल नहीं होगी। दो चैप्टर के मैंने दे रखे हैं नोट्स, आप इस तरह से चैनल पे जाओगे, चैनल पे जाके आप देखोगे कि एक तो आपका French Revolution हो गया, Socialism in Europe हो गया, इन दोनों के मैंने चैप्टर के नोट्स दे रखे हैं। बाकी दो जो चैप्टर आपके जो बचे हैं हिस्ट्री के वो मैं आपके लिए ले आऊंगा बहुत जल्दी चैनल पे, ठीक है। तो एक काम बस आपका ही रहेगा, एक गुजारिश आपसे ही रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे बजा के रखो, जिससे कि जैसे ही आए तो आपको पता चल जाए, ठीक है जी। तो हिस्ट्री की डेट्स आपसे याद नहीं हो रही थी, उसके लिए मैंने तरीका बता दिया है, टाइमलाइन से याद करो, ठीक है। दो की मैंने दे रखी है, दो की मैं जल्दी ले आऊंगा, उन दो टाइमलाइन से याद करो, बहुत अच्छे से याद हो जाएंगी, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अब भैया किसी एक चैप्टर को कंप्लीट करने की क्या स्ट्रेटेजी रहती है, टॉपर्स कैसे किसी एक चैप्टर को कंप्लीट करते हैं, मैं आपको वो चीज बताने वाला हूं। मैं ये नहीं कहूंगा ये कर लेना, ये कर लेना, ये बुक ले लेना, वो कर, नहीं, मैं आपको कहूंगा कि ये क्रिस्प तरीका है जिससे आप एक चैप्टर को निपटा सकते हो। उस क्रिस्प तरीके का आप यूज करो, आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। क्या है वो क्रिस्प तरीका, क्या है वो शॉर्ट शॉर्ट स्ट्रेटेजी जिससे कि टॉपर्स पढ़ते हैं, वो मैं आपको यहां बता रहा हूं। सबसे पहला, कोई भी एक चैप्टर को उठाओ, जो भी आप चैप्टर इजी चैप्टर से शुरू करोगे, पहला काम है आपका कि एक वन शॉट वीडियो देख लो। यूट्यूब पे बहुत सारे लेक्चर्स डाल रखे हैं, बाकी बहुत सारे यूट्यूबर्स ने, जिसका भी आपको अच्छा लगता है, जिससे भी आपको समझ में आता है एसएसटी में, उसकी एक वन शॉट वीडियो देख लो। मैं ये नहीं कह रहा मेरी देखो या फिर मेरे चैनल से देखो, किसी और के चैनल से देखो, किसी से नहीं, जिससे आपको समझ में आ रहा है उससे देखो। आपने एक वन शॉट वीडियो देखी, उससे आपको चैप्टर का ओवरव्यू हो गया। जैसे ही आपको चैप्टर का ओवरव्यू हो गया, अब आपका काम है कि आपको एनसीईआरटी पढ़नी है।
एनसीईआरटी पढ़ने के साथ साथ छत पे क्वेश्चंस फ्रेम करने हैं। छत पे क्वेश्चंस फ्रेम करने का मतलब क्या होता है बताता हूँ। देखो, आपने वन शॉट वीडियो देखी, आपको पूरे चैप्टर का ओवरव्यू हो गया, आपको पूरे चैप्टर का सार पता चल गया। अब आपका काम क्या है कि आपने एनसीईआरटी उठाई, एनसीईआरटी का पहला पेज उठाया, एनसीईआरटी के पहले पेज में कुछ टेक्स्ट है यहाँ पे, ठीक है, आपने टेक्स्ट वो पढ़ना शुरू करा, आपको लगा कि यार इस टेक्स्ट में ना यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज है, तो आपने क्या करा, वो इस इंपॉर्टेंट चीज को अंडरलाइन करा और उस इंपॉर्टेंट चीज से क्या क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, बिल्कुल रैंडम कोई क्वेश्चन बनाओ, आपको लग रहा है कुछ इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट है, उससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन बन सकता है ऊपर फ्रेम कर दिया। फिर यहाँ पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट लगा, उससे इंपॉर्टेंट क्या क्वेश्चन बन सकता है, उससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन बन सकता है, एग्जाम में लिख लिया। क्यों है अभी आगे बताऊंगा क्यों। दूसरा पेज आपने उठाया, दूसरे पेज में जितने क्वेश्चंस आपको लग रहा है फ्रेम हो सकते हैं, डेफिनेशंस हो गई, कोई डेट हो गई, कोई इवेंट हो गया, तो आपने लिख दिया कि what is the definition of this, when did this event happen, तो आपने वो सारे क्वेश्चंस ऊपर फ्रेम कर दिए अपने आप ही, अपने आप टीचर बनो, कोशिश करो जितने क्वेश्चन मैं इस पेज में से निकाल सकता हूं निकाल लिए मैंने। तो पहला काम आपका हो गया वन शॉट वीडियो देखी, दूसरा काम आपने एनसीईआरटी उठा के इस तरह से क्वेश्चन फ्रेम करे, तीसरा काम आपने नोट्स बनाए या फिर मेरे नोट्स यूज कर लिए, ठीक है, ये नोट्स जो हैं वो आप बना भी सकते हो, नहीं तो आप ये छत वाले क्वेश्चंस भी यूज कर लोगे। बाकी मैंने नोट्स आपको दे रखे हैं, बाकी बच्चे चैप्टर के मैं दे भी दूंगा, तो ये वाला स्टेप आप कर भी सकते हो, वरना ये जो छत पे आप क्वेश्चन बना रहे हो ना, इसी से आप रिवीजन कर सकते हो। कैसे, मैं आपको बताऊंगा। पहला काम वन शॉट वीडियो देखी, दूसरा काम एनसीईआरटी पढ़ते हुए क्वेश्चंस फ्रेम करें, तीसरा काम जितनी एनसीईआरटी के क्वेश्चंस थे, एनसीईआरटी के बीच में इंटेक्स्ट क्वेश्चंस आते हैं वो, और बैक एक्सरसाइज में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपने कर लिए। इतना आपने कर लिया, आपका एक चैप्टर खत्म। अब रिवीजन कैसे करोगे आप? रिवीजन करोगे एक्टिव रिकॉल से। एक्टिव रिकॉल क्या होता है भैया? देखो, एक्टिव रिकॉल का मतलब ये होता है कि आपने अभी ये जो क्वेश्चंस फ्रेम करे थे ना, अब आपको क्या करना है, पहला पेज उठाना है, नीचे जो टेक्स्ट है उस टेक्स्ट को आप छुपा लेते हो ना, दूसरी कॉपी से ऐसे छिपा सकते हैं, ऐसे करके छिपा लेते हैं। तो ऐसे आपने छिपा लिया कॉपी से, आपने पहला क्वेश्चन पढ़ा, पहला क्वेश्चन पढ़ा आपने कि भाई ये है क्वेश्चन, आप दिमाग में सोचोगे कि क्या था आंसर, क्या था आंसर, क्या था आंसर, क्या था आंसर, क्या था आंसर। आपको आंसर दिमाग में से रिट्रीव करना है, दिमाग में से खोलना है, निकालना है, इसे कहते हैं एक्टिव रिकॉल। रिकॉल कर रहे हो आप चीजों को। जब भी आप किसी चीज को देखो, कभी भी किसी चीज को रिवाइज करना है ना, तो उसको वापस मत पढ़ो, उसका सबसे बेस्ट तरीका रिकॉल करो। तो आपने क्या करा, ऐसे छिपा लिया, पहला क्वेश्चन पढ़ा, रिकॉल करा, आंसर याद आ गया, बहुत बढ़िया, नहीं याद आया तो नीचे देख लिया कि क्या आंसर था, वो आपने अंडरलाइन कर रखा है। दूसरा क्वेश्चन छिपा लिया, सोचा क्या था, क्या था, क्या था, याद आ गया, बहुत बढ़िया, नहीं याद आया, नीचे देखा। इस तरह से आपको अपने एक चैप्टर की रिवीजन करनी है। ये बेस्ट तरीका है किसी एक चैप्टर को निपटाने का। क्या है समरी बताता हूँ। देखो, सबसे पहला काम वन शॉट वीडियो देख लिया, जिससे ओवरव्यू हो गया। दूसरा काम, दूसरा काम आपने एनसीईआरटी पढ़ी और साथ साथ में क्वेश्चंस फ्रेम करे। क्वेश्चंस फ्रेम हमने क्यों करे? जिससे हमें रिवीजन में काम आए। समझ में आ रही मेरी बात? तो क्वेश्चंस हमने इसलिए फ्रेम करे जिससे कि हमें रिवीजन में काम आए। तीसरा काम एनसीईआरटी के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो कर लिए। अब आपका वो चैप्टर खत्म हो गया। अब रिवीजन कैसे करना है? रिवीजन के लिए वो जो क्वेश्चंस फ्रेम करे थे छत पे, वो काम आएंगे। ठीक है, तो तीन स्टेप में आपका कंप्लीट हो जाएगा और रिवीजन के लिए छत वाले क्वेश्चंस काम आएंगे। तीन स्टेप क्या है? पहला, वन शॉट वीडियो देखेंगे, दूसरा एनसीईआरटी रीड करके क्वेश्चन फ्रेम करेंगे, तीसरा जितने भी एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं उन्हें हम प्रैक्टिस करेंगे। उनके सॉल्यूशन आपको गूगल पे भी मिल सकते हैं, बहुत बढ़िया, उस पर सब चीज़ मिल जाती है, वरना खुद भी बनाने की कोशिश करो, खुद आंसर फ्रेम करने की कोशिश करो। इन तीन स्टेप से आपका एक चैप्टर कंप्लीट है। अब उसका रिवीजन कैसे करना है, छत के क्वेश्चंस को रिवाइज करो एक्टिव रिकॉल से। ये बेस्ट स्टेप है किसी एक चैप्टर को निपटाने का एसएसटी में। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ये होता है। अब मैं आपको कुछ सुपर टिप्स देता हूँ आज की एसएसटी की वीडियो के। सबसे पहली चीज, कभी भी रट्टा मत मारो। रट्टा मारना सबसे बेकार होता है, इसलिए मैंने आपको कोशिश करी है टाइमलाइन बुकलेट में आपको हर एक चीज जो है एक स्टोरी की तरह दे। जैसे ही आप स्टोरी की तरह पढ़ना शुरू करोगे तो आपको रट्टा मारने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। रट्टा मारोगे उस दिन याद रहेगा, अगले दिन भूल जाओगे। तो इसलिए स्टोरी की तरह याद करो चीजों को। फिर भैया स्टोरी की तरह याद करेंगे तो लिखेंगे कैसे? भाई अपने अपने खुद की लैंग्वेज में लिखो ना, अपनी भाषा में लिखो आंसर जाके। किसने बोला है कि सेम टू सेम टीप के आना है आंसर? अपनी भाषा में लिखो एग्जाम में। बस कोशिश करो वो जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स होते हैं, जो इंपॉर्टेंट डेट होती हैं, जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं, वो उस आंसर में रहे। बाकी तो अपनी लैंग्वेज में लिखते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आ गई? तो इसलिए कभी भी रट्टा मत मारो, आंसर्स अपनी लैंग्वेज में लिख के आने हैं हमें पेपर में। जो जो आपको याद आ रहा है उस हिसाब से अपनी लैंग्वेज में लिखो। तीसरा पॉइंट, जब भी आपको लग रहा है कि मैप काम आ सकते हैं, ज्योग्राफी में बहुत काम आएंगे, ज्योग्राफी में कभी भी मैप्स को ना इग्नोर मत करो, मैप को अच्छे से पढ़ो, अच्छे से समझो। एक बार, दो बार, तीन बार पॉलिटिकल मैप, फिजिकल मैप जो होते हैं उनका बंडल ला के रख लो घर पे, और जितनी बार उसका रिवीजन मार सकते हो उतनी बार रिवीजन रखो। उससे क्या होगा कि आपके एग्जाम में जब आप आंसर फ्रेम कर रहे होगे तो आपके दिमाग में ना वो मैप छपा होगा कि अच्छा ये सारी चीज़ें यहाँ आती इंडिया में, ये सारी चीज़ें यहाँ आती इंडिया में, अब मैं खुद इस हिसाब से आंसर फ्रेम कर सकता हूँ। आंसर कभी भी आपको एग्जाम में कोई आंसर आप भूल जाओ तो ये नहीं है ज़रूरी कि सेम टू सेम जैसा एग्जाम आपकी मैम ने लिखवाया था या टीचर ने लिखवाया था, सर ने लिखवाया था वही लिखना है। नहीं, नहीं याद आ रहा कोई बात नहीं, अपनी भाषा में लिख दो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो ये थी आज की एसएसटी की स्ट्रेटेजी। आई होप आपके सारे क्वेश्चंस मैंने क्लियर कर दिए होंगे। कोई भी कुछ डाउट या कुछ भी क्वेरी आपकी है नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो, मैं आपके लिए उस पर ऊपर वीडियो ले आऊंगा। ठीक है, सार एक बार पूरी रिवाइज कर लेते हैं वीडियो में हमने क्या क्या चीज़ें पढ़ी, पढ़ा तो नहीं मतलब जो भी मैंने बताया। सबसे पहली चीज़, सबसे पहली चीज़ ये होती है कि आपको प्लानिंग कैसे करनी है। प्लानिंग कैसे करनी है? प्लानिंग करने के लिए ईजी, मीडियम देन हार्ड, ऐसे करो जिससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ते रहे। दूसरी चीज़, हिस्ट्री की डेट कैसे याद करनी है, टाइमलाइन बनाओ, स्टोरी की तरह याद करो। नोट्स मैंने दे रखे हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तीसरी चीज़, किसी चैप्टर को कंप्लीट करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? सबसे बेस्ट तरीका है तीन स्टेप्स। पहला, वन शॉट वीडियो देखो। दूसरा, एनसीईआरटी रीड करो, क्वेश्चन फ्रेम करो। तीसरा, जितने भी एनसीईआरटी के क्वेश्चन हैं उनको अपने आप लिखो, उनको याद कर लो। ये हो गया तीन स्टेप एक चैप्टर को कंप्लीट करने के। रिवाइज करने के लिए जो छत पे क्वेश्चंस बनाए उनको एक्टिव रिकॉल से याद करो। इस तरह से आप पूरा का पूरा चैप्टर निपटा सकते हो। आंसर अपनी भाषा में लिख के आओ, जरूरी नहीं है रट्टा मारना।
क्या मेरी बात समझ में आ गई? आई होप सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। मैंने थोड़ी सी बड़ी कर दी वीडियो, बट मेरे को हर चीज़ कवर करनी थी इसलिए थोड़ी सी बड़ी हो सकती है। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए भाई पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना है, आग लगा देनी है। जो भी दिक्कतें आ रही हैं आपके लिए शोभित भैया चौबीस बटे सात खड़े हैं यहाँ पे। जो भी दिक्कत आ रही है नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, उस पर ऊपर वीडियो आ जाएगी। बाय बाय, जाओ पढ़ लो, बाय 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 बाय।